तो सबसे पहले हम ट्रेपीजियम बनाएंगे पहले बीच में गाइडलाइन लेते हैं उसके बाद ट्रेपीजियम बनाएंगे बड़ा सा और ट्रेपीजियम बनाने के बाद बीच में जो गाइडलाइन लिया है उसको डबल करके रेक्टेंगल के रूप में बनाएंगे और एक नीचे में एक और ट्रेपीजम बनाएंगे तो बेसिक सेप्स के थूँ जो हम लोग इलेक्ट्रिक टेवल में बनाते हैं बहुत ही आसान तरीके से बनता है इसको गौर से देखें पूरे वीडियो को तब समझ में आएगा नीचे भी एक ट्रेपीजम ले लिए इसके बाद गाइड लाइन के थूँ ही सारा ड्रोइंग कम्प्लीट होगा इसको फिनिश किये अब जो उपर में जो बड़ा सा ट्रेपीजम लिए है उसमें दोनों साइड से एकवन कर्ब लाइन कीचेंगे नीचे के तरफ इसको कॉर् में मिलाने के बाद इसको सही तरह से फिनिश करेंगे और नीचे में हलका सा ओवर लाइन लेना है राउंड लाइन और पीच में इसको डिवाइड करके कर्ब लाइन पैरलेल खीचेंगे उपर का हिसा लगबक तयार हो गया बीच में जो गाइड लाइन लिया है उसमें डिजाइन करेंगे दोनों साइड पैरलेल इकवल जाएगा एक दोनों साइड बराबर बराबर हिस्सा में इसको डिवाइड करके और डिजाइन करते जाएंगे इकतम मेडिल मोहना चाहिए दोनों तरफ इकवल इसको डिजाइन करके अच्छी असी डिजाइन निकालना है इसको ब्सवर डिजाइन तयार हो गया और नीचे जो ट्रेपीजेम है इसको डाब की यानि बेसिक सेप्स के थ्रूँ इलेक्टिक टेबल नहीं बहुत आसानी से बन गया अब इसमें पेंसिल कलर से कलर भरेंगे यह मैं आर्ट लाइन का कलर रिज़ कर रहा हूं पहले इसमें लेमन एलो पूरी में फिल करता हूं वान डाइरेक्शन में प्रेंड इस वीडियो को आप पूरी तर अच्छी तरीके से देखें शुरू से अंतर आप एक बह अप्सूरा ट्रोइंग सिखेंगे एलेक्टिक टेबल लेम बनाना और इस चैनल में बहुत सारे और भी ट्रोइंग है जो आप देख सकते हो इसके बाद मैं और यह लिया हूं ओरेंज लाइट कलर बन डाइरेक्शन में इसको चलाना है ओरेंज का तीन टोन इस पर मैं चलाओंगा लाइट मेडियम और यह लो के बाद ओरेंज का त्रिटो आटलाइन में आपको कलर मिल जागा आटलाइन का वाटर कलर रिवज कर रहा हूं वाटर कलर पेंसिल बहुत ही सब्ट हता है पेंसिल अपर से भी अप्ट डाउन वान डारेक्शन में शेट करेंगे यह है ओरेंज डाफ टोन वान डारेक्शन में इसको सेट करेंगे बहुत ही अप्सुरत एफेक्ट निकलता है और यह लाटर का एक और टोन अब में इंडियन गेड़ यीव्स करेंग रहा हूं मैं पेंसिल कलर में रेड पेंसिल यीईज काThis करह आए और टुस्ट ह डाक शेटिंग लाष्ट डार्क शेटिंग लाइन बेगर ऐसी से फिनिश करता हूँ, डेट किलर पेंसिल, और बीच में डिजाइन में कर रहा हूँ, औरेंज से, औरेंज कर पेंसिल से, जीजॅँ लाइक, ब्राँच, ज्चमॉल ही स्टाइल, टेक्षर, प्लॉट टेक्षर, जो बहुत एफेक्टिभ और बहुत चंदार दिखता है। स्मॉल ब्राँचेज, जीज लाइक ब्रांच, किल गखने से पांगों, और इंज कलर पेंसे लिए अप्सुर्ट टेक्स है दिखने लाएं अब रेट कलर से पेंस किया है लास्ट टॉंग यह आर्ट लाइन का वाटर कलर पेंसील है बहुत ही सॉप्ट चलता है और आप इससे अच्छे तरीके से कलर कर सकते हो आपको बहुत ही मजाएगा इसको बनाने में क्योंकि यह बहुत सॉप्ट चलता है इसमें पहले मैंने लेमन एलो भरा लेमन एलो भरने के बाद ब्राउन से आउटलाइन करें है ब्राउन डार्क डिजाइनिंग बीट में पहले लेमन एलो उसके बाद डार्क ब्राउन से आउट लाइन इसके बाद औरेंज क्लेर से सेडिंग ले लेते हैं डार्क औरेंज इसके पाद रेट सारे लाइन को फिनिश करेंगे रेट कलर से रहलका हलका रेट से भी सेडिंग कर देंगे ताकि वो थिरड़ी एफेक्ट दिखे इसमें अब देके बहुत ही खुशुरत एफेक्ट नजराने लगा अब इसमें भारेंगे कलर परपल इसमें परपल कलर पहले वन डारेक्शन को पुरा फिल करेंगे परपल कलर पहले को हाथ निचे में डाप ब्लू और इसको ब्लैक कलर पैंसिल से सेड करके डाप कर देंगे और ब्लैक कलर पैंसिल से और क्लाइन फिलिस इसमें और रांच लग है जड आख ए वन्दिशन में फिल की जिसमें बाद ऐलो भाई पैजले पैंसिल से फिनिसे बाह द़ीरे पैंसिल लो यफ एल्टिवा पैंसिल से घूतिंग पैंसिल से ओलड पैंसिलान इसमें आप डिजाइन कर देते हैं जो मूती रेट किलर से मूती वाला लेरी जो होता है उसको लगा रहे हैं ताकि वो खुब सुरह देखे और अट्रेक्टिव लेक्लर पिंसल से उसमें धाग लगा दिये पुब लेक्लर को